नमस्ते, अ'ऊं प्रज्ञा सलोत्रा, सिद्धी लकीर च तुसें सारे लोकें दा मता मता मल्हार करनी आं। कोरोना वायरस उप्पर इक होर अपडेट लेइयै तुसें सारे लोकें दे सामने में हाजिर आं। तुसें बी दस्सी ओड़ां कि अज्ज जम्मू Kashmir च इक सौ बाह्ठ केस जेह्ड़े न ओह् पॉजिटिव आए न। जम्मू Kashmir च अज्ज तो पैह्ले इन्ने पॉजिटिव केस इक ही दिन च सामने दिक्खने गी नेईं थ्होए, पर अज्ज जेह्ड़ी अति गै होई ऐ, में आखगी कि इक सौ बाह्ठ नमें पॉजिटिव केस जेह्ड़े न ओह् जम्मू Kashmir च कोरोना वायरस दे दिक्खने गी थ्होए, जेह्दे बिच्चों ठत्ती केस जेह्ड़े न ओह् Jammu Division तो दिक्खने पए और इक सौ चौबी केस जेह्ड़े न ओह् Kashmir तो सामने आए। ते कन्नै गै तुसेंगी एह् बी गल्ल सनाई ओड़ां कि रिकवरीज बी होइयां ऐ। रिकवरीज इक्की लोकें जेह्ड़ा ऐ ओह् रिकवर कीता ऐ पूरे जम्मू Kashmir तों, और Jammu Division तों पंज लोकें रिकवर कीता ऐ और सोलां रिकवरियें दी खबर जेह्ड़ी ऐ ओह् Kashmir डिवीजन तो आई दी। कन्नै गै तुसेंगी एह् बी दस्सी ओड़ां लोकें दी मौत दी खबर बी जेह्ड़ी ऐ अज्ज दे दिन दिक्खने गी थ्होई ऐ, और एह् दोनों मौतां जेह्ड़ियां न एह् Kashmir डिवीजन तो होइयां ऐ। Jammu Division तो अज्ज दिन कुसै दी बी मौत दी खबर जेह्ड़ी ऐ ओह् सामने नेईं आई। ते हून तुसेंगी दस्सां जेह्ड़ी मेन गल्ल ऐ, कोरोना वायरस दे कंफर्म्ड केसेस, मतलब हाले तक जिन्ने बी कोरोना वायरस दे केसेस जम्मू Kashmir च आए दे उं'दा में जे तुसेंगी नंबर दस्सी ओड़ां जां आंकड़ा दस्सी ओड़ां तां तुस आपे हैरान होई जागे। हाले तक कोरोना वायरस दे कंफर्म्ड केसेस जम्मू Kashmir च होए दे न इक ज्हार नौ सौ इक्की। तुस आपे स्हाब तेजी कन्नै एह् नंबर जेह्ड़े न एह् बधदे गै चले आ रहे ऐ, और इक दिन च जे इक सौ बाह्ठ नमें पॉजिटिव केसेस सामने आ दे न ते तुस आपे स्हाब लाई सकदे ओ कि कौन जिम्मेवार ऐ इस चीज दा। हून में तुसेंगी दस्सनी आं कि टोटल हाले तक किन्ने केस होए दे न, किन्ने एक्टिव न और किन्नियां रिकवरियां होई दियां ऐ और ओह् कुद्धरों होई दियां। तुस पैह्लें दिक्खी सकदे ओ कि एह् नीली लाइन जेह्ड़ी ऐ एह्, एह् दसदी ऐ कि एक्टिव केसेस जम्मू Kashmir च किन्ने न। ते टोटल तुस दिक्खी सकदे ओ एह् एक्टिव केसेस जेह्ड़े हल्ले बी हैन ओह् ऐ वन थाउजेंड फोर्टी वन। तुस आपे स्हाब लाई सकदे ओ कि किन्ने लोक जेह्ड़े न ओह् इस बमारी दे शकार न हल्ले बी, जेह्दे बिच्चों सैवन हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री जेह्ड़े न ओह् Kashmir डिवीजन तो एक्टिव न और टू एटी एट जेह्ड़े न ओह् Jammu Division तो एक्टिव ऐ। Jammu Division च रिलैक्सेशन कोला पैह्ले बथेरे घट्ट केस हे और किश टाइम, किस टाइम एह् बी आई दा हा कि कोई बी केस जेह्ड़ा ओह् नेईं आई, कोई बी एक्टिव केस जेह्ड़ा ओह् नेईं सामने आया हा। पर जि'यां गै रिलैक्सेशन थ्होई और जि'यां गै रिटर्नीज वापस आना शुरू कीता तो तुस दिक्खी सकदे ओ एह् नंबर इन्नी तेजी कन्नै बधे न कोई आखने दा स्हाब नेईं। तुस आपे दिक्खी सकदे ओ कि two eighty eight active cases Jammu division च गै न खाल्ली। और Kashmir दी गल्ल करां तां Kashmir च सैवन फिफ्टी थ्री एक्टिव केसेस न। जे मैं रिकवरीज दी गल्ल करां तां टोटल तुस दिक्खी सकदे ओ एट हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर रिकवरीज जेह्ड़ी न ओह् जम्मू Kashmir च होई चुकी दी ऐ, जेह्दे बिच्चों सैवन फिफ्टी नाइन रिकवरियां जेह्ड़ियां न ओह् Kashmir.
ओह् 95 जेह्ड़ी रिकवरियां होई दियां ओह् Jammu Division तो होई दी। जे में मौत दी गल्ल करां ते जि'यां में तुसेंगी दस्सेआ कि अज्ज होर दो शख्स दी मौत होई ऐ और ओह् दोनों दे दोनों Kashmir घाटी तो हे। ते तुस दिक्खी सकदे ओ कि Kashmir च मौतां जेह्ड़ियां न ओह् त्रेई होई दियां ते जम्मू च अज्ज दे दिन कोई मौत नेईं। जम्मू च, Jammu Division च हाल्ले बी खाली त्रै गै लोक न ऐसे न जिंदी मौत होई चुकी दी न इस महामारी दी बजह कन्नै। ते टोटल होई जंदा ऐ छब्बी मौतां जेह्ड़ियां न जम्मू Kashmir च दिक्खने गी थ्होइयां ऐ कोविड नाइनटीन दी बजह कन्नै। हून में तुसेंगी दस्सनी आं कि Jammu Division च हाल्ले तक किन्ने कोविड नाइनटीन दे केसेस आई चुके दे न और ओह् कुत्थुआं कुत्थुआं सामने आए दे न। ते तुसें इत्थै दिक्खी गै सकदे ओ इस स्लाइड च कि Jammu Division दी जे गल्ल करां ते Jammu Division च हर इक डिस्ट्रिक्ट जेह्ड़ी ऐ तुसेंगी दिक्खने गी थ्होआ दी। इत्थै जम्मू, उधमपुर, सांबा, रजौरी, कठुआ, किश्तवाड़, रामबन, रियासी, पुंछ ते डोडा। हून तुसेंगी दस्सनी आं कि अज्ज दे दिन उत्थै किन्ने केस जेह्ड़े न Jammu Division च ओह् आए दे न सामने और अज्ज दे दिन किन्नियां रिकवरियां होइयां और ओह् कुत्थूं। में तुसेंगी दस्सेआ कि Jammu Division च अज्ज दे दिन ठत्ती नमें केसेस जेह्ड़े न ओह् सामने आए न। हून दिक्खने आं पैह्लें कि ओह् ठत्ती जेह्ड़े न ओह् कुत्थूं कुत्थूं दे रौह्ने आह्ले हे। जम्मू डिस्ट्रिक्ट तो अज्ज चार केस जेह्ड़े न ओह् सामने आए न। उधमपुर डिस्ट्रिक्ट दी गल्ल करां तां अज्ज दे ग्यारहां एक्टिव केसेस जेह्ड़े न ओह् सामने आए न। सांबा डिस्ट्रिक्ट दी गल्ल करां तां सांबा च अज्ज त्रै केस जेह्ड़े न ओह् रिपोर्ट होए न। रजौरी तो दो केस जेह्ड़े रिपोर्ट होए। कठुए तो त्रै लोकें अज्ज सामने आए जि'नेंगी कोविड नाइनटीन उं'दा टैस्ट जेह्ड़ा ओह् पॉजिटिव आया। किश्तवाड़ तो अज्ज दिन कोई बी केस जेह्ड़ा ओह् सामने नेईं आया ऐ। त्रै केस जेह्ड़े न ओह् सामने आया ऐ। रामबन तू इक शख्स जेह्ड़ा ऐ ओह् अज्ज दिन रिपोर्ट होया ऐ। पुंछ दी गल्ल करां तां पुंछ च बी दिन ब दिन केसेस जेह्ड़े न ओह् बधदे चले आ रहे। ते पुंछ तो तुस दिक्खी सकदे ओ कि ग्यारहां अज्ज दे दिन गै कट्ठे गै ग्यारहां लोक जेह्ड़े न इस बमारी दा शिकार होए न। और डोडा तो अज्ज दे दिन कोई बी केस जेह्ड़ा ओह् सामने नेईं आया। हून रिकवरीज दी गल्ल करां तां Jammu Division च अज्ज टोटल रिकवरियां होइयां पंज, और ओह् पंज कुत्थुआं होई ऐ आओ दिक्खने आं। जम्मू डिस्ट्रिक्ट तो अज्ज दो लोकें रिकवर कीता ऐ। उधमपुर डिस्ट्रिक्ट तो इक रिकवरी होई ऐ। सांबा तो अज्ज कोई रिकवरी नहीं होई। रजौरी तो कोई रिकवरी नहीं होई। कठुआ तो इक रिकवरी दी खबर आई ऐ। किश्तवाड़ तो भी कोई रिकवरी नहीं होई। रामबन तो भी इक शख्स ने रिकवर कीता ऐ और बाकी कुसै भी जगह रिकवरी जेह्ड़ी ऐ ओह् नेईं होई। पंज लोक टोटल Jammu Division तो अज्ज रिकवर होए न। ओह् ऐ जम्मू डिस्ट्रिक्ट तो दो, उधमपुर तो इक, कठुए तो इक ते रामबन तो इक। बाकी तुस दिक्खी सकदे ओ सांबा, रजौरी, रियासी, पुंछ, डोडा इत्थै कुतै बी रिकवरी जेह्ड़ी ऐ अज्ज दे दिन नेईं होई। हून तुसेंगी दस्सनी आं कि Jammu Division च हाल्ले तक किन्ने एक्टिव केसेस न और ओह् कुत्थै कुत्थै दे रौह्ने आह्ले ऐ। जिन्ने हाल्ले तक रिकवर होए दे न ओह् कुत्थै कुत्थै दे रौह्ने आह्ले है। और जेह्ड़ी त्रै मौतां होइयां न Jammu Division च ओह् बी किस इलाके तों होई ऐ। ते उस तो पैह्लें तुसेंगी एह् दस्सनी आं कि Jammu Division च हाले तक किन्ने कोविड नाइनटीन दे केसेस जेह्ड़े न ओह् आई चुके दे न। जम्मू डिस्ट्रिक्ट दी गल्ल करां तां तुस दिक्खी सकदे ओ कि जम्मू डिस्ट्रिक्ट च 113 यानी कि 113 केस जेह्ड़े न ओह् कोविड नाइनटीन दे हाले तक आई चुके दे न। उधमपुर दी गल्ल करां तां उधमपुर च 50 ऐसे केसेस न जेह्ड़े कोरोना वायरस दे लोक जेह्ड़े न उ'नेंगी इन्फैक्शन होई सकदी, होई सक, होई चुकी दी ऐ। सांबा दी गल्ल करां तां सांबा तो बी 32 लोक हाले तक सामने आई चुके दे न जि'नेंगी इन्फैक्शन होई ही कोविड नाइनटीन। रजौरी तो बी 15 कोविड नाइनटीन दे केसेस दिक्खने गी थ्होए। कठुए तो 56 केसेस जेह्ड़े न हाले तक दिक्खने गी थ्होए। किश्तवाड़ तो 8 केसेस जेह्ड़े न हाले तक दिक्खने गी थ्होए। रामबन तो बी 75 लोकें गी कोविड नाइनटीन जेही बमारी ने छूही लेआ। रियासी तो बी 12 लोक जेह्ड़े न कोविड नाइनटीन दा शिकार होई चुके दे न। पुंछ तो 23 लोक जेह्ड़े न ओह् बी, अ, इस बमारी दा शिकार होई चुके दे न और डोडा तू बी 2 लोक ऐसे न जेह्ड़े हाले तक इस बमारी दा शिकार होई चुके दे न। ते हून तुसेंगी मैं दसगी कि इं'दे बिच्चों एक्टिव किन्ने हाले बी, रिकवरियां हाले तक किन्ने लोकें दी होइयां और जेह्ड़ी त्रै मौतां होइयां ओह् कुत्थूं कुत्थूं दी होई दियां। जम्मू डिस्ट्रिक्ट दी गल्ल करां तां जम्मू डिस्ट्रिक्ट च हाले बी 75 एक्टिव केसेस न यानी कि 75। उधमपुर दी गल्ल करां तां उधमपुर च 27 केसेस जेह्ड़े न ओह् हाले बी एक्टिव न। सांबा तो तुस दिक्खी, दिक्खी सकदे हो कि 22 केसेस जेह्ड़े न ओह् हाले बी एक्टिव न। रजौरी तो 11 केसेस एक्टिव न। कठुए तो हाले बी 40 लोक जेह्ड़े न ओह् एक्टिव न। किश्तवाड़ तो 7 लोकें दी, अ, खबर आ रही कि 7 लोक जेह्ड़े न ओह् हाले बी एक्टिव न। रामबन तो 72 जेह्ड़े न लोक हाले बी एक्टिव न। रियासी तो 9 केसेस हाले बी रिया-, एक्टिव ऐ। पुंछ तो तुस दिक्खी सकदे हो कि 23 लोक जेह्ड़े न हाले बी इस बमारी दा शिकार न और डोडा तू 2 केसेस जेह्ड़े न ओह् एक्टिव न। हून रिकवरीज दी गल्ल करां ते कि हाले तक रिकवरी जेह्ड़ी ऐ ओह् कुत्थूं कुत्थूं होई दी ऐ। जम्मू डिस्ट्रिक्ट दी गल्ल करां ते जम्मू डिस्ट्रिक्ट तू हाले तक 36 लोक जेह्ड़े न ओह् रिकवर करी चुके दे न, तुस दिक्खी सकदे हो। उधमपुर तू 22 लोकें रिकवर करी लेआ ऐ। सांबा तू 10 लोकें रिकवर करी लेआ ऐ। रजौरी तू 4 लोक जेह्ड़े न ओह् रिकवर होई चुके दे न। कठुआ तू 16 लोकें रिकवर करी लेआ हाले तक। किश्तवाड़ तू इक शख्स दी रिकवरी दी खबर जेह्ड़ी ऐ ओह् सामने आई दी। रामबन तू 3 लोक जेह्ड़े न रिकवर होई चुके दे न और अपने घर जाई चुके दे न। रियासी तू बी 3 रिकवरियें दी खबर जेह्ड़ी ऐ ओह् हाले तक थ्होई ऐ। और पुंछ ते डोडा दी गल्ल करां ते पुंछ ते डोडा तू हाले तक कोई बी रिकवरी जेह्ड़ी ऐ ओह् नेईं होई ऐ, ना गै कोई ऐसी खबर सामने आई ऐ। ते गल्ल करनी हून मौतें दी ते त्रै मौतां जेह्ड़ियां न ओह् डम-, Jammu Division च हाले तक होई दियां ऐ, जेह्दे बिच्चों दो जेह्ड़ियां न ओह् जम्मू डिस्ट्रिक्ट तों होई दियां और इक जेह्ड़ी ऐ ओह् उधमपुर डिस्ट्रिक्ट तों होई दी। ते एह् हा Jammu Division दा। ते हून तुसेंगी में दस्सनी आं कि Kashmir डिवीजन दा केह् हाल चाल ऐ।
Kashmir घाटी की बात करूंगी तो हिंदी में बात करूंगी ताकि Kashmir से जुड़ने वाले जो लोग अभी मेरे साथ लाइव पे जुड़े हुए हैं और वो रोज देखते हैं कि जो भी मैं डाटा उनको बता रही होती हूँ, तो इसीलिए मैं हिंदी भाषा का इस्तेमाल करती हूँ ताकि उन लोगों को मेरी भाषा जो है वो समझ आ जाए। पहले मैंने जम्मू वालों के लिए डोगरी बोल दी ताकि उन्हें अपनी भाषा पसंद है तो उनकी भाषा में उनको बता दिया कि क्या अपडेट थी अभी तक की कोरोना वायरस की, पिछले 24 घंटों में कितने केसेस आए हैं और कितनी रिकवरीज हुई है वो उनको बता दिया। और अब आपको बताती हूँ कि Kashmir घाटी में कितने केसेस जो हैं वो आज के दिन रिपोर्ट हुए हैं और आज के दिन कितनी रिकवरीज जो हैं वो हुई हैं। तो पहले तो आपको ये बता दूं, एक दुखद खबर है कि Positive Cases कोरोना वायरस के आज Kashmir घाटी में 124 देखने को मिलेगी, यानी कि 124 न्यू Positive Cases जो है वो हमें Kashmir डिवीजन से देखने को मिले। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि 16 रिकवरीज जो है वो Kashmir घाटी से हुई हैं और 2 लोगों की मौत की खबर जो है वो सामने आई है, वो भी Kashmir घाटी से। तो आप देख सकते हैं कि बांडीपुरा में आज के दिन 2 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, श्रीनगर में आज के दिन 20 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, अनंतनाग में आज के दिन 4 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, बारामूला से 10 लोग जो हैं उनके टेस्ट पॉजिटिव आए हैं आज के दिन, शोपियां से 12 लोग जो है वो भी पॉजिटिव आए हैं आज के दिन, कुपवाड़ा से आज के दिन 26 लोग पॉजिटिव आए हैं, बडगाम से 2 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, गांदरबल से आज के दिन कोई भी केस जो है वो रिपोर्ट नहीं हुआ है, कुलगाम से 27 केसेस जो है वो सामने आए हैं। और पुलवामा से आप देख सकते हैं कि पुलवामा में बहुत कम लोग पिछले दिनों जब हम देख रहे थे तो बहुत कम फिगर जो है वो पुलवामा की हम देखते, देखने को मिलती थी, लेकिन आज आप देख सकते हैं कि एक ही दिन में 21 लोग जो हैं वो कोरोना वायरस जैसी बीमारी का शिकार हो चुके हैं। अब रिकवरीज की बात करूंगी तो आप देख सकते हैं ये पिंक लाइंस जो बताती हैं हमें कि रिकवरीज जो है वो कहाँ कहाँ हुई है आज के दिन। बांडीपुरा से आज एक शख्स ने रिकवर किया है, श्रीनगर से आज के दिन कोई रिकवरी नहीं हुई, अनंतनाग से आज के दिन 5 लोगों ने रिकवर कर लिया है, बारामूला से कोई रिकवरी की खबर नहीं, ना ही शोपियां से ना ही कुपवाड़ा से, लेकिन बडगाम से आज के दिन 4 लोग जो है वो रिकवर हो चुके हैं। गांदरबल से आज के दिन कोई रिकवरी की खबर नहीं आई है, कुलगाम से 4 लोग रिकवर होकर अपने घर जा चुके हैं और पुलवामा से 2 लोग अपने घर जा चुके हैं आज के दिन, रिकवर होकर डिस्चार्ज होकर अपने घर जो है वो जा चुके हैं। तो अब आपको बताऊंगी कि अभी तक Kashmir घाटी में कितने कोविड-19 के केसेस आ चुके हैं और वो किस किस डिस्ट्रिक्ट से आए हैं।
बांडीपुरा से अभी तक देखने को मिला है कि 145 लोग जो हैं वो कोविड 19 का शिकार हो चुके हैं। श्रीनगर से 209 यानी कि 209 लोग जो हैं वो कोविड इन्फेक्शन उनको हो चुका है। अनंतनाग से 282 लोग जो हैं वो कोविड 19 का शिकार हो चुके हैं। बारामूला से 153 कोविड 19 के केसेस देखने को मिले हैं। शोपियां से भी 141 केसेस देखने को मिले। कुपवाड़ा से 192 केसेस देखने को मिले। बडगाम से 78 केसेस जो हैं वो सामने आए हैं अभी तक। गांदरबल से 31 केसेस सामने आए हैं। कुलगाम से 255 केसेस जो हैं वो अभी तक सामने आ चुके हैं। पुलवामा से 49 केसेस अभी तक रिपोर्ट हो चुके हैं। तो अब आपको बताऊंगी इनमें से कितने एक्टिव हैं, कितनी रिकवरीज हुई हैं, कहां कहां हुई है, और जो इतनी मौतों की खबर जो है वो Kashmir घाटी से आ रही है तो वो डेथ जो है वो किस किस डिस्ट्रिक्ट में हुई है। आज भी जैसे मैंने आपको बताया कि दो लोगों की मौत की खबर जो है वो सामने आई है। आइए देखते हैं वो डेथ जो है वो कहां कहां से अभी तक हुई हैं। बांडीपुरा से एक शख्स की डेथ हो चुकी है। श्रीनगर से सात लोगों की मौत की खबर सामने आ चुकी है। अनंतनाग से पांच लोग जो है अपनी जान गंवा चुके हैं। बारामूला से भी चार लोग जो है इस बीमारी के कारण अपनी जान गंवा चुके हैं। शोपियां, कुपवाड़ा, गांदरबल और पुलवामा से ऐसी कोई खबर जो है वो सामने नहीं आई है, लेकिन बडगाम से भी दो लोग जो है अपनी जान गंवा चुके हैं। और साथ ही साथ कुलगाम का आपको बताऊंगी कि कुलगाम में भी चार लोगों की मौत जो है वो कोविड 19 के कारण हो चुकी है। अब आपको बताऊंगी एक्टिव केसेस जो हैं अभी तक किस किस डिस्ट्रिक्ट में कितने हुए हैं। बारह, बांडीपुरा की बात करूं तो बांडीपुरा में अभी भी मतलब आज की तारीख तक 27/5/2020 तक 12 केसेस अभी भी बांडीपुरा में एक्टिव हैं। श्रीनगर में अभी भी 76 केसेस जो हैं वो एक्टिव हैं। अनंतनाग में अभी भी 159 केसेस एक्टिव हैं। बारामूला से आप देख सकते हैं 51 केसेस जो हैं वो अभी भी एक्टिव हैं। शोपियां से 34 केसेस एक्टिव हैं। कुपवाड़ा से 122 यानी कि 122 लोग अभी भी एक्टिव हैं। बडगाम से 25 लोग एक्टिव हैं। गांदरबल से सात लोगों की खबर है कि वो एक्टिव हैं। कुलगाम से 230 लोग जो हैं वो इस बीमारी का शिकार अभी भी हैं। पुलवामा से सैंतीस लोग यानी कि 37 लोग जो हैं अभी भी एक्टिव हैं। अब रिकवरीज की बात करूंगी कि जितनी भी रिकवरीज हुई हैं वो कहाँ कहाँ से हुई हैं Kashmir घाटी में। आज का पहले आपको बता दूं कि आज के दिन 16 रिकवरीज Kashmir घाटी में हुई हैं। आपको बताऊं बांडीपुरा में अभी तक 132 लोगों ने रिकवर कर लिया है। श्रीनगर में अभी तक 126 लोग रिकवर कर चुके हैं। अनंतनाग से 118 यानी कि 118 लोग रिकवर कर चुके हैं। बारामूला से 98 लोगों की रिकवरीज की खबर सामने आई है।
शोपियां से 107 लोग रिकवर होकर अपने घर जा चुके हैं। कुपवाड़ा से 70 लोग जो है, यानी कि 70 लोग अपने घर जा चुके हैं। बडगाम से 51 लोगों की रिकवरीज की खबर सामने आई है। गांदरबल से 24 लोग रिकवर कर चुके हैं। कुलगाम से 21 लोग रिकवर कर चुके हैं और पुलवामा से भी 12 लोगों ने रिकवर कर लिया है। तो एक बार फिर आपको टोटल बता दूं कि टोटल जम्मू Kashmir में एक्टिव केसेस जो हैं वो 1041 है और Kashmir घाटी में एक्टिव है 753 और Jammu Division में एक्टिव है 288। रिकवरीज की बात करूंगी तो रिकवरीज का आप देख सकते हैं कि टोटल रिकवरीज जम्मू Kashmir में हुई है 854, जिसमें से 759 रिकवर किया है Kashmir घाटी के लोगों ने और 95 लोगों ने रिकवर किया है Jammu Division से। तो डेथ का जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि टोटल डेथ जो हुई है जम्मू Kashmir में वो है 26, जिसमें से 23 यानी कि 23 मौतें हुई हैं Kashmir घाटी से और 3 लोगों की मौत हुई है इस बीमारी के कारण, वो है Jammu Division से। तो आज का आपको फिर बता दूं, 162 नए पॉजिटिव केसेस जो हैं वो Jammu Kashmir में देखने को मिले, जिसमें से Jammu Division में 38 केसेस सामने आए हैं और 124 नए पॉजिटिव केसेस Kashmir घाटी में देखने को मिले। आज के दिन ही 124 इकट्ठे लोग जो हैं वो इस बीमारी के कारण पॉजिटिव आए हैं। टोटल रिकवरीज आज के दिन 21 हुई थी और 2 लोगों की मौत हुई थी। और अब आपको बता दूं कि कंफर्म्ड केसेस कोरोना वायरस के अभी तक जम्मू Kashmir में कितने हो चुके हैं, वो है 1921। तो आप खुद हिसाब लगा सकते हैं कि लगभग हम लोग 2000 के पास ही पहुंचने वाले हैं। तो मैं तो यही कहूंगी कि दिन ब दिन जब मैं आपको डाटा बता रही होती तो कभी भी ऐसा नहीं होता है कि मैं आपको कम बता रही हूँ और मैं बहुत खुश हूँ कि आज के दिन कोई भी एक्टिव केस जो है वो नहीं देखने को मिला। आज के दिन सिर्फ और सिर्फ रिकवरीज ही हुई हैं। पर देखने को ये मिल रहा है कि जब से रिलैक्सेशन मिली है तब से केसेस जो है वो बढ़ते ही चले जा रहे हैं और बहुत तेजी से बढ़ते चले जा रहे हैं। तो मैं आप सभी लोगों को यही कहूंगी कि अपने अपने घरों में बैठे सेफ रहें, ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ अपना नाक और अपना चेहरा कवर करना है। हो सके तो ग्लव्स पहन लो, हाथ जो है वो लगातार धो। अगर आप अवॉइड करो किसी से हाथ मिलाना भी, हो सके तो नमस्ते करो, सलाम करो, दूर रहो, आपस में गले ना मिलो। ये छोटे मोटे प्रिकॉशन जो है वो आप सभी लोगों को लेने हैं और इसे लेने में कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए। सिर्फ अगर आपको अपनी जान प्यारी है तो उसके लिए सिर्फ आपको सिंपल सी चीज करनी है कि आपस में 1 मीटर की दूरी रखनी है, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं। तो ये छोटी मोटी चीजें हैं जो आप अगर आप ध्यान में रखेंगे और रोजाना करेंगे तो मुझे लगता है ये बीमारी आपको छू भी नहीं पाएगी। लेकिन अगर आपने लापरवाही की तो आप देख सकते हैं कि जैसे फिगर्स मैंने आपको बताए हैं कि किस तरह से बढ़ते चले जा रहे हैं। आज भी एक सौ चौबीस केस Kashmir घाटी में आना ये कोई आ, मतलब छोटी बात नहीं है। 124 केसेस एक ही दिन में Kashmir घाटी में देखने को मिल रहे हैं और 162 केसेस जो है वो जम्मू Kashmir में देखने को मिल रहे हैं। तो आप खुद ही हिसाब लगा सकते हैं, इससे साफ पता चलता है कि कहीं ना कहीं हमारी ही गलती है, कहीं ना कहीं हम लोग ही लापरवाही कर रहे हैं। हो सके तो अभी ट्रैवलिंग मत कीजिए, बहुत ही कोई ज़रूरी है, कोई फंसा है, कोई काफ़ी टाइम से घर नहीं पहुंचा है या किसी को कोई इमरजेंसी आ गई है तो वो ही लोग ट्रैवल करें। लेकिन फालतू में अभी घूमना या घर बैठे बैठे बोर हो चुके हैं, चलो कुछ प्लान करते हैं, वैसा कुछ प्लान अभी ना ही करें तो बेहतर है। और जो रिलैक्सेशन मिली है उसका नाजायज़ फ़ायदा ना उठाइए, क्योंकि आप खुद देख सकते हैं अगर एक दिन में 162 केसेस आ रहे हैं, कभी 108 केसेस आ रहे हैं, कभी 91 केसेस आ रहे हैं, लगातार हम देख रहे हैं कि केसेस की मात्रा जो है वो बढ़ती नजर आ रही है। तो इन सबको रोकने के लिए, इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए कुछ प्रिकॉशंस जो हैं वो रेगुलरली आप लोग इस्तेमाल करें। खुद का भी ध्यान रखें, अपने बच्चों का ध्यान रखें, अपने परिवार वालों का ध्यान रखें। और हाँ, जिनको शुगर की बीमारी है, बीपी की बीमारी है या जो बुजुर्ग लोग हैं उनका थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखें, क्योंकि बहुत सारे केसेस हमें जो देखने मिले जिनकी मौत हो चुकी है कोरोना वायरस के कारण, वो ज़्यादातर बुजुर्ग लोग ही थे। उनका सरवाइव करना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो मैं आप सभी लोगों को बोलूँगी बुजुर्गों का ध्यान रखें, बच्चों का ध्यान रखें और खुद का भी ध्यान रखें, ताकि ये बीमारी जो है और ये केसेस जो है वो घटते नजर आए, ना कि बढ़ते नजर आए। कल फिर हाजिर होंगी आपके सामने बुलेटिन लेके, तब तक के लिए दीजिए इजाजत।